हेलो दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है। तो अगर आपकी फैमिली बहुत बड़ी है तो आपको लगेगा बड़ा pressure cooker. तो इसीलिए आज हम आपके लिए लेके आए हैं 5.5 लीटर कैपेसिटी का Marlex Romantica belly pressure cooker. ये स्टेनलेस स्टील का pressure cooker है और इंडक्शन फ्रेंडली है। तो इसमें दो वेरिएंट्स है, रोमांटिका और romantica belly. तो ये romantica belly वेरिएंट है। तो चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। तो आप देख सकते हैं कि बॉक्स के ऊपर ही बहुत सारी जानकारी दी गई है। marlex ब्रांड बहुत ही पुराना और ट्रस्टेड ब्रांड है, सिंस 1958 से ब्रांड है। तो इसके साथ आपको मिलता है ग्लास लिड, इंस्ट्रक्शन बुक। तो इंस्ट्रक्शन बुक में बहुत सारी जानकारी दी गई है और सबसे बढ़िया बात यह है कि इस pressure cooker के साथ आपको मिलती है पूरे पाँच साल की वारंटी। तो आपको दो लिड मिलते हैं। तो ये है स्टेनलेस स्टील का लिड। इसका जो हैंडल है वो स्ट्रॉन्ग और स्टर्डी है, कंफर्टेबल ग्रिप दिलाता है आपको। आपको मिलती है सिलिकॉन गास्केट और इस pressure cooker पे सेफ्टी वॉल्व भी दिया गया है। तो आप देख सकते हैं ये है सेफ्टी वॉल्व। Pressure cooker में दोनों साइड हैंडल दिए गए हैं, जिसकी मदद से आप आसानी से कुकर को उठा सकते हैं और रख सकते हैं। इसका बहुत ही वाइड माउथ है और इसका जो डिज़ाइन है वो बेली डिज़ाइन है, जिसके वजह से आप बहुत सारे क्वांटिटी का खाना बना सकते हो। ये सैंडविच बॉटम है, थर्मल रेजिस्टेटिव बॉटम है, जो दिलाता है फास्टर कुकिंग और गैस और इंडक्शन कंपैटिबल भी है। प्रेस टाइप विसल भी दी गई है। तो लिड को लगाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सेफ टू यूज़ ये pressure cooker है। ये pressure cooker बनाया गया है 18 बाई 8 स्टेनलेस स्टील से, जो कि हेवी होता है वेट में और लॉन्ग लास्टिंग भी है। आपको इसके साथ ग्लास लिड भी मिलती है, यानी कि आपको दो लिड मिलते हैं इस pressure cooker के साथ। ये कुकर हाई एनर्जी एफिशिएंट है। इसमें आप वैरायटी ऑफ कुकिंग कर सकते हैं, जैसे कि राइस, पुलाव, बिरयानी। आप इसमें सब्जी भी पका सकते हैं। तो आज हम इसमें बनाएंगे Chicken Biryani. तो सबसे पहले हम डालते हैं 2.75 लीटर पानी। उसमें हम ऐड करते हैं कुछ स्पाइसेस, जैसे कि तेज पत्ता, लवंग, इलायची, सिनेमन, ब्लैक पेपर और इसमें हम ऐड करते हैं धनिया और पुदीना और इसे हम ठीक से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम ऐड करते हैं बासमती राइस, मिक्स कर लेते हैं और ग्लास लीड से हम ढक लेते हैं। आप इसमें नमक भी स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। हमें अभी चावल ज़्यादा पकाने नहीं है, इसीलिए हमने ग्लास लीड रखी थी। तो आप देख सकते हैं अभी हमारे चावल 70 टू 80 परसेंट पक चुके हैं। अभी हम इसमें से चावल निकाल लेंगे। हम बिरयानी पका रहे इंडक्शन पे, तो सबसे पहले हम लेंगे तेल। इसमें हम ऐड करते हैं जीरा।
स्पाइसेस। इसको हम ठीक से मिक्स कर लेते हैं। हम ऐड करते हैं ऑनियन, तो कच्चा प्याज हमने उसमें डाला है, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, बिरयानी मसाला और इसे हम ठीक से मिक्स कर लेते हैं। आप स्वाद अनुसार गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे मैरिनेटेड चिकन। तो हम चिकन को ठीक से मिक्स कर लेते हैं। कुकर का जो शेप है वो बेली जैसा है, इसके वजह से स्टरिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा जगह मिलती है। ग्लास लिड से ढक के रख देते हैं। इस बड़े कुकर का एक एडवांटेज है कि कुकिंग बहुत ही फास्ट हो जाता है। ये हाई एनर्जी एफिशिएंट भी है और आप इजीली कुक कर सकते हैं। आप इसी तरह कोई भी सब्जी भी इस कुकर में पका सकते हैं। तो चिकन हमारा रेडी हो गया है। तो इसमें हम ऐड कर लेते हैं बासमती राइस और स्पाइसेस का मिक्सचर। अगर आपकी चार से पाँच लोगों की फैमिली है या फिर बड़ी फैमिली है तो आपको ये साढ़े पाँच लीटर का Marlex Romantica belly pressure cooker बहुत ही काम में आने वाला है। आप इसमें ऐड कर सकते हैं धनिया। स्टेनलेस स्टील लिड हम लगा लेते हैं और इसे एक सीटी तक पका लेते हैं। तो पूरा प्रेशर निकलने के बाद आप कुकर का लिड ओपन कर सकते हैं। तो आपकी अगर बड़ी फैमिली है तो आपको ये pressure cooker बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। तो हम इसे काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहे हैं, बहुत ही बढ़िया pressure cooker है। आप देख सकते हैं बिरयानी बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो गई है। तो अगर आपको इस Marlex Romantica belly pressure cooker को ख़रीदना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बहुत ही बढ़िया डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल पर अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशंस भी ऑन कीजिए ताकि आपको सारे नए वीडियो के अपडेट्स मिल जाए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।